Welcome to study with Neelam. आज हम देखेंगे एक जून 2022 के Current Affairs और इसके साथ ही Currentaffairs स्टैटिक्स जीके की फटाफट एक्सप्रेस। चलिए शुरू करते हैं लेक्चर फटाफट। पहला क्वेश्चन है हमारा, विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2022 की थीम क्या है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा A, tobacco threat to our environment. Tobacco threat to our environment. Okay, याद रखिएगा जो टोबैको है, तंबाकू है, वो हमारे पर्यावरण के लिए क्या है? हानिकारक है, नुकसानदायक है, खतरनाक है। ओके, प्रतिवर्ष 31 मई को विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ, डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी भाई? 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। इसलिए 7 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। और वैश्विक साझेदार विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाते हैं। तंबाकू से प्रतिवर्ष 80 लाख से ज़्यादा लोगों की मौत होती है। खेती, वितरण, उत्पादन, खपत तथा उपभोक्ता के बाद उपभोग के बाद के कचरे के माध्यम से यह मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है। ओके, क्या? तंबाकू। विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2022 की theme tobacco threat to our environment रही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पीएम केयर फंड से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सही कथन का चयन करें। क्या चूज करना है आपको? राइट। ओके, यह एक सार्वजनिक धर्मार्थ ट्रस्ट है। यहाँ पर राइट नहीं होगा, रॉन्ग चूज करना है आपको, गलत चूज करना है। ओके, यह एक धर्मार्थ ट्रस्ट है, इसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, इसके सदस्य रक्षा मंत्री और वित्त मंत्री होते हैं। इसकी स्थापना बच्चों से संबंधित योजनाओं के लिए की गई है। यहाँ पर ये सभी कथन क्या हैं? सही हैं। ओके, चलिए देख लेते हैं। प्रधानमंत्री ने हाल ही में पीएम केयर फॉर चिल्ड्रन योजना के तहत कुछ घोषणाएं की हैं। केंद्र सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी से उत्पन्न किसी भी आपदा संकट की स्थिति से निपटने के लिए पीएम केयर्स फंड की स्थापना की थी। यह फंड एक सार्वजनिक धर्मार्थ ट्रस्ट है। इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। इसके अन्य सदस्यों में रक्षा मंत्री, वित्त मंत्री और गृह मंत्री शामिल हैं। यह फंड सूक्ष्म जो होता है, सूक्ष्म दान, ओके, छोटे छोटे लोग दान करते हैं, किसी ने 1000, 2000, 5000 रुपए दान किया को संभव बनाता भाई, हर कोई तो 2-2 करोड़ 3-3 करोड़ नहीं कर सकता ना दान। तो पीएम फंड्स में क्या कर सकते हैं, छोटा छोटा दान, 100 रुपए 200 रुपए आप दान कर सकते हैं, जिससे बड़ी संख्या में लोग छोटे से छोटे योगदान करने में सक्षम होते हैं। यह आपदा प्रबंधन क्षमताओं को मजबूत और नागरिकों की सुरक्षा पर अनुसंधान को प्रोत्साहित करता है। क्या? PM cares fund. PM cares fund में योगदान सीएसआर व्यय माना जाता है। सीएसआर व्यय मतलब corporate social responsibility. Okay, corporate सामाजिक जिम्मेदारी। जो बड़े-बड़े कॉर्पोरेट घराने हैं, अडानी हो गए आपके, अंबानी हो गए, टाटा हो गया, ये लोग अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत इसमें जो फंड डालेंगे तो उसको टैक्सेबल नहीं होगी, मतलब उस पर टैक्स नहीं लगेगा। ओके, नेक्स्ट है, बताइए निम्न में से कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश बना है? राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा बी, चाइना बना है। ओके, देखो यहाँ पर क्या है, अमेरिका, सॉरी अमेरिका बना है हमारा क्या सबसे बड़ा व्यापार भागीदार। इससे पहले कौन था? चीन था, है ना। जबकि चीन मानता है कि भारत ने अपने बहुत सारे उत्पादों पर क्या रख करके रखा है, बैन लगा के रखा है, जिससे भारत का घरेलू मार्केट प्रभावित ना हो। अगर भारत के घरेलू मार्केट को अमेरिका के उत्पादों के लिए पूरी तरीके से खोल दिया जाएगा तो भारत का अमेरिका के साथ भी व्यापार घाटा रहेगा। ये किसका कहना है? चाइना का कहना है। ओके, चलिए देख लेते हैं आगे अभी कौन बना है। इसका राइट आंसर होगा बी, अमेरिका। वर्ष 2021-22 में चीन को पछाड़कर अमेरिका हमारा सबसे बड़ा व्यापार भागीदार देश बना है। व्यापार विशेषज्ञों का मानना है कि आने वाले वर्षों में भी अमेरिका के साथ द्विपक्षीय व्यापार बढ़ने का यह सिलसिला जारी रहेगा। भारत एक Indo Pacific economic framework IPEF स्थापित करने के लिए अमेरिका के नेतृत्व वाली पहल में शामिल हो गया है। इस वजह से आर्थिक संबंधों को बढ़ावा देने में और इससे मदद मिलेगी। ओके, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, Asia Pacific Institute for Broadcasting Development AIBD की स्थापना 1977 में निम्नलिखित में से किस संगठन के तत्वाधान में हुई थी? मतलब इनमें से कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इसकी स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा यूनेस्को। किसकी? यूनेस्को की सहायता से स्थापित किया गया था। यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या होता है? United Nation Educational Scientific Cultural Organisation. Okay, headquarter कहाँ मिलेगा आपको? पेरिस में इसका हेडक्वार्टर मिलेगा। हाल ही में सत्रहवें सत्रहवें एशिया मीडिया शिखर सम्मेलन में केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री ने कोविड नाइन्टीन महामारी में दौरान भारतीय मीडिया की भूमिका की सराहना की है। कमेंट सेक्शन में बताइए भारत के केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री कौन हैं। कल आप लोगों ने सही आंसर दिया था, वेरी गुड। एक है कोई इंडियन हंड्रेड परसेंट जो व्यूअर हैं और एक है राधे शर्मा। तो वेरी गुड, आप लोगों ने राइट आंसर दिया था और आगे भी जो राइट आंसर देगा मैं उसका नाम इसी तरीके से आपके लिए लिया करूंगी। ओके, चलिए, एशिया मीडिया सम्मेलन Asia Pacific Institute for Broadcasting Development द्वारा आयोजित एक वार्षिक सम्मेलन है। AIBD की स्थापना 1977 में यूनेस्को के तत्वाधान में हुई थी, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह कौन सी औपनिवेशिक शक्ति थी जिसने भारत को सबसे अंतिम रूप से छोड़ा था? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा ए, पुर्तगाली। किन ने छोड़ा था लास्ट में? पुर्तगाली ने। चलिए समझ लेते हैं। हाल ही में गोवा के स्थापना दिवस 30 मई को मनाया गया। गोवा का स्थापना दिवस कब होता है? 30 मई को। और याद रखिएगा गोवा मुक्ति दिवस ये कब मनाया जाता है? 19 दिसंबर को। गोवा की स्थापना दिवस अलग है, गोवा मुक्ति दिवस अलग है। स्थापना 30 मई, मुक्ति दिवस 19 दिसंबर। भारत प्रधानमंत्री ने राज्य के लोगों को बधाई दी। गोवा के मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत है। गोवा भारत के दक्षिण पश्चिमी तट पर कोंकण, क्या है? कोंकण जो तट है अपना, कोंकण के रूप में जाने जाने वाले क्षेत्र में स्थित है और यह भौगोलिक रूप से पश्चिमी घाट द्वारा दक्कन हाईलैंड से अलग किया गया है। गोवा की राजभाषा कोंकणी है, जो आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाओं में से एक है। स्वतंत्रता मिलने के बाद भारत में पुर्तगालियों से अपने क्षेत्रों को सौंपने का अनुरोध किया, परंतु पुर्तगालियों ने गोवा और दमन दीव को भारत को नहीं सौंपा। ओके, 1961 में याद रखिएगा ऑपरेशन विजय, कौन सा? ऑपरेशन विजय भारत सरकार ने प्रारंभ किया किससे? सरदार वल्लभ भाई पटेल के बाद, ठीक है, 1961 में नेहरू के समय। और दमन और दीव, तो याद रखिएगा दमन दीव और गोवा को भारत की मुख्य भूमि में मिला लिया। किस ऑपरेशन के द्वारा? ऑपरेशन विजय के द्वारा। पुर्तगाली भारत में सबसे आने वाले पहले और भारत की भूमि को छोड़ने वाले अंतिम यूरोपीय थे। मतलब सबसे पहले चौदह सौ अंठानवे में भारत की खोज किसने की थी? वास्को डी गामा ने। वो क्या था? एक पुर्तगाली नाविक था, यात्री था। ओके, और अंतिम रूप से पुर्तगाली ही गए 1961 में। आज भी आप अगर गोवा जाएंगे तो आपको वहां पर पुर्तगाल का प्रभाव स्पष्ट रूप से दिखाई देगा। पहली प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना गोवा में पुर्तगालियों के द्वारा ही की गई थी। और भारत में तंबाकू का जो लेकर आए थे, तंबाकू की फसल भारतीय नहीं थी, इसे भारत से लाया गया था, तो इसे भी कौन लाए थे? पुर्तगाली लाए थे। समाचारों में चर्चा में रहा रेड सैंडर्स वनस्पति आईयूसीएन की निम्न में से किस सूची में शामिल है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा क्या? सी, इंडेंजर्ड में शामिल है। क्या आपका ये है आपका रेड सैंडर्स वनस्पति। क्या है रेड सैंडर्स? मतलब लाल चंदन। हाल ही में राजस्व खुफिया निदेशालय ने ऑपरेशन रक्षा चंदन के तहत ग्यारह दशमलव सत्तर करोड़ के लाल चंदन को जब्त किया है। रेड सैंडर्स एक वनस्पति प्रजाति है जो आंध्र प्रदेश के पूर्वी घाट के क्षेत्र में के जंगलों में स्थानीय वनस्पति के रूप में पाई जाती है। जो अभी आई थी पुष्पा मूवी अल्लू अर्जुन की, ओके, तो उसमें भी यही दिखाया गया था लाल चंदन की चोरी के बारे में। यह आईयूसीएन की रेड डाटा लिस्ट में इंडेंजर्ड की सूची में शामिल है, मतलब विलुप्ति की कगार पर है। चंदन की जो कटाई है वो गैर कानूनी है और इसका जो व्यापार है वो भी गैर कानूनी है। ओके, और इस ये क्या हो रहा है, इसकी संख्या लगातार घटती जा रही है, इसका रोपण नहीं हो रहा है, ठीक है, इस वजह से ये विलुप्त हो सकता है आने वाले पचास सालों में। यहाँ वनस्पति जीवों, वन, वन्य जीवों पर साइट्स कन्वेंशन के परिशिष्ट दो में शामिल है। अगर आपसे पूछा जाए एग्जाम में कि जो साइट्स कन्वेंशन हुआ था वन्य जीव, जीवों और वनस्पतियों को लेकर, उसमें रेड सैंडर्स किस परिशिष्ट में शामिल है, तो दो में शामिल है। ओके, भारत से रेड सैंडर्स का निर्यात विदेश व्यापार नीति के अनुसार प्रतिबंधित है। भारत रेड सैंडर्स का कोई व्यापार नहीं करता, इलीगल होता है, वो बात अलग है। ओके, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा यूनिकॉर्न बनने के लिए कंपनी का मूल्य होना चाहिए। राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? तो राइट आंसर होगा ए, एक बिलियन डॉलर। अगर हम रुपए में बात करें तो सात हजार करोड़ की जो स्टार्टअप कंपनियां होती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है यूनिकॉर्न। ओके, उद्यम पूंजी समर्थित स्टार्टअप को यूनिकॉर्न बनने के लिए कंपनी का मूल्य एक बिलियन डॉलर पार होना चाहिए। भारत 300 अरब डॉलर से अधिक के मूल्यांकन के साथ 100 यूनिकॉर्न के ऐतिहासिक आंकड़े तक पहुंच गया। हमारे पास 100 यूनिकॉर्न है और चाइना के पास 1000 यूनिकॉर्न है। ओके, चलिए, यूनिकॉर्न का मूल्यांकन स्पष्ट रूप से उनके वर्तमान वित्तीय प्रदर्शन से जुड़ा नहीं है, लेकिन बड़े पैमाने पर उनकी विकास क्षमता पर आधारित है। इन्वेस्ट इंडिया के एक रिपोर्ट है के अनुसार वर्ष 2021, 20 और 19 में प्रत्येक वर्ष 44, 11 और 7 यूनिकॉर्न उभर के सामने आए हैं। मतलब अगर पिछले हम 7 से 8 सालों की बात करें तो इस टाइम पीरियड में यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स को उभरने में बहुत बड़ी मदद मिली है और ये हमारे देश में स्टार्टअप्स के जो डेवलपमेंट के जो कंडीशंस होती हैं उसके लिए गोल्डन एरा कहा जा रहा है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चर्चा में रही प्रधानमंत्री रोजगार गारंटी योजना से संबंधित गलत कथन का चयन करें। यह हमें रॉन्ग देखना है। ओके, इसे 2023-24 से 2027-28 तक जारी रखने को मंजूरी दी गई है, ये गलत है। इस योजना को सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय द्वारा लागू किया जा रहा है, बिल्कुल सही। इसका उद्देश्य गैर कृषि क्षेत्रों में सूक्ष्म उद्योगों के विकास में सहायता देना है, बिल्कुल सही। इस योजना की राष्ट्रीय नोडल एजेंसी खादी और ग्राम उद्योग आयोग है, ये भी सही है। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग? ए, हमें गलत चूज करना था। प्रधानमंत्री रोजगार गारंटी योजना को 2021-22 से 2025-26 तक 5 सालों के लिए जारी रखने को मंजूरी दी गई है। प्रधानमंत्री रोजगार गारंटी योजना एमएसएमई मंत्रालय, ठीक है, सूक्ष्म एवं लघु उद्योग मंत्रालय के द्वारा लागू कर रहा है। यह योजना गैर कृषि क्षेत्रों में सूक्ष्म उद्यमों की स्थापना में सहायता करके बेरोजगार युवाओं के लिए रोजगार के अवसर उत्पन्न करने की सुविधा प्रदान करती है। खादी और ग्रामोद्योग आयोग इस योजना का राष्ट्रीय स्तर की नोडल एजेंसी है। नेक्स्ट है, बताइए राजकोषीय घाटे की गणना के लिए कुल राजस्व प्राप्तियों में कौन सी मद शामिल नहीं है? ओके, तो राइट आंसर क्या होगा? उधारियां। देखिए भाई, आपकी जो टोटल आय है मान लीजिए पचास हजार रुपये है, आपने किसी से दस हजार रुपये उधार लिए, ठीक है, तो आपके जो सारे खर्चे और सारा व्यय हो चुका है, सारी आपने किसी को उधार दिया था तो वो प्राप्तियां भी आपने ले ली हैं। उसके बाद आपकी जो शुद्ध आय बचती है तो आप बताओगे कि पंद्रह हजार रुपये, ठीक है, मान लीजिए, और उसके बाद आप अगर ये दस हजार है तो ये आपकी इनकम नहीं है, ओके, ये उधारियां हैं, ठीक है। इसी तरीके से तो ये जो उधारियां होती है वो राजकोषीय घाटे में शामिल नहीं होती है। हमारा राइट आंसर होगा ए।
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है कि सरकार राजकोषीय घाटे का लक्ष्य अब भी पूरा कर सकती है। कुल राजस्व और कुल व्यय के बीच के अंतर को राजकोषीय घाटा कहा जाता है। यह सरकार द्वारा आवश्यक उधारी का एक संकेत होता है। आमतौर पर देश के केंद्रीय बैंक से उधार लेकर या ट्रेजरी बिल या बॉन्ड जैसे उपकरणों को जारी करके पूंजी बाजार से धन जुटाकर घाटे को वित्त पोषित किया जाता है, घाटे की वित्तीय व्यवस्था की जाती है। कुल राजस्व की गणना करते समय उसमें उधारियां शामिल नहीं होती हैं। ओके, प्राप्तियों में कर राजस्व के साथ गैर कर राजस्व भी शामिल होते हैं। गैर ऋण पूंजीगत प्राप्तियां जैसे ऋण और अग्रिम की वसूली, विनिवेश आय भी सरकार की कुल आय का हिस्सा होते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2021-22 में निम्न में से कौन सा राज्य चीनी के उत्पादन में शीर्ष पर रहा है? रिकॉर्ड तोड़ उत्पादन किया गया, तो राइट आंसर होगा महाराष्ट्र। दूसरे स्थान पर आता है आपका उत्तर प्रदेश, तीसरे स्थान नहीं, यहाँ पर टॉप पर क्या है आपका महाराष्ट्र है। ओके, चलिए, उत्तर प्रदेश को पीछे छोड़ते हुए महाराष्ट्र चीनी के उत्पादन में शीर्ष राज्य बन गया, जबकि महाराष्ट्र और कर्नाटक दोनों ने चीनी के उत्पादन में इस वर्ष का रिकॉर्ड उत्पादन किया है, जितनी अनुमान लगाए गए थे उससे अधिक। वर्ष 2021-22 में शीर्ष चीनी उत्पादक राज्यों में महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक और गुजरात रहे हैं। ज्ञात है कि भारत दुनिया में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक और ब्राजील के बाद दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक है। तो चीन के निर्यातक में सबसे बड़ा देश कौन सा? ब्राजील। भारत का स्थान क्या है? दूसरा। ओके, नेक्स्ट है, यूनिसेफ द्वारा दिए जाने वाला चैंपियन पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर होगा उमर निसार। ठीक है, ये दक्षिण जम्मू कश्मीर के आरजे हैं और इन्हें यूनिसेफ के द्वारा दिया गया है चैंपियन पुरस्कार 2022। नेक्स्ट है फटाफट एक्सप्रेस। चलिए देख लेते हैं फटाफट Currentaffairs को। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय जीडीपी के अंतिम अनुमान जारी करता है, ये याद रखिएगा। वित्तीय वर्ष के लिए राष्ट्रीय आय के दो मुख्य आयाम होते हैं, कौन कौन से? सकल घरेलू उत्पाद और सकल मूल्य वर्धित, ठीक है, ये दोनों जोड़े जाते हैं। राष्ट्रीय आय का समीकरण क्या होता है? तो ये याद रखिएगा भाई, जीडीपी क्या होती है? Is equal to GVA, सरकार द्वारा अर्जित आय, सरकार द्वारा प्रदान किए जाने वाली सब्सिडियां, सबको मिलाकर माइनस कर कर क्या बनाया जाता है? राष्ट्रीय आय का गणना की जाती है। परम सुपर कंप्यूटर, परम गंगा सुपर कंप्यूटर स्थापित किया गया कहाँ? आईआईटी रुड़की में। ऑपरेशन गंगा का संबंध किससे? यूक्रेन से भारतीय नागरिकों को वापस लाना। ऑपरेशन देवी शक्ति का संबंध किससे है? तो ये अफगानिस्तान से भारतीयों को वापस लाना। हमारे देश में सुपर कंप्यूटर के जनक कौन है? तो विजय भटकर हैं।
क्विट टोबैको नामक एप्लीकेशन किसने लॉन्च की है? तो ये डब्ल्यू एच ओ के द्वारा लॉन्च की गई है। मुंबई इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2022 जो इसका सत्रहवां संस्करण है में V Shantaram life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया? संजीत नार्वेकर को सम्मानित किया गया। Commonwealth point of light award से किसे सम्मानित किया गया? किशोर कुमार दास को किया गया। व्यक्तिगत श्रेणी में कुष्ठ रोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय महात्मा गांधी पुरस्कार डॉक्टर भूषण कुमार को दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 गीतांजलि श्री को मिला। हिंदी भाषा का पहला, हिंदी भाषा को मिलने वाला पहला बुकर पुरस्कार है अंतर्राष्ट्रीय, और इसको जो हिंदी इसका ट्रांसलेशन किया था वो किया था डेजी रॉकवेल ने। और इनके जो उपन्यास है, जो बुक है, उसका नाम क्या है? टॉम ऑफ सैंड। ओके, याद रखिएगा। आठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम क्या है? योग फॉर ह्यूमैनिटी। कहाँ होगा? मैसूर कर्नाटक में होगा। कब होता है योग दिवस? 21 जून को होता है और ये आठवां होगा 21 जून 2022 को। ओके, परम अनंत सुपर कंप्यूटर स्थापित कहाँ किया गया है? तो याद रखिएगा आईआईटी गांधीनगर गुजरात में। राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन कब प्रारंभ हुआ? 2015 में प्रारंभ हुआ। किसके द्वारा? पुणे में स्थित सीडेक जो है उसके द्वारा शुरू किया गया और ये सात वर्षों के लिए होगा, मतलब 2022 तक के लिए। और इसका उद्देश्य है सत्तर ऐसे सुपर कंप्यूटरों का निर्माण करना जो भारत को सुपर कंप्यूटर निर्माण करने वाले देशों की श्रेणी में खड़ा कर सके। ड्रोन के द्वारा इंडिया पोस्ट मेल डिलीवरी करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया? तो गुजरात। गुजरात के कच्छ में ये डिलीवरी की गई है ड्रोन के माध्यम से। किसकी? India post mail delivery. स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में ड्रोन को लॉन्च करने वाला पहला राज्य उत्तराखंड बना है। नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन को अनुमति देने वाला पहला देश इजराइल बना है। किस देश ने ड्रोन के आयात पर प्रतिबंध लगाया है? भारत ने। ओके, भारत का सबसे बड़ा ड्रोन महोत्सव आयोजित किया गया नई दिल्ली में। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी ने किया था। मेडिसिन फ्रॉम स्काई प्रोजेक्ट किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया? तेलंगाना ने। मनसुख मांडविया कौन है भाई? हमारे स्वास्थ्य मंत्री ने ड्रोन आधारित वैक्सीन मॉडल लॉन्च किया। कहाँ पर? आई ड्रोन जो है मॉडल, तो ये उत्तर पूर्वी राज्यों में किया गया है और इसको किसकी सहायता से लॉन्च किया गया? Indian council of medical research ICMR की सहायता से। पहला ड्रोन स्कूल और पहला ड्रोन मेला कहाँ है? ग्वालियर में। किसने किया था जो ड्रोन मेले का उद्घाटन? तो सिंधिया जो है हमारे नागरिक उड्डयन मंत्री, एविएशन मिनिस्टर, उनके द्वारा किया गया था। रेड बुल के ड्राइवर सर्जियो पेरेज जो मैक्सिको के हैं, इन्होंने मोनाको ग्रैंड प्रिक्स 2022 जीत ली और 2022 की इनकी ये पहली जीत है। ओके, हिंदी पत्रकारिता दिवस कब मनाया जाता है? 30 मई को। क्यों 30 मई को मनाया जाता है? क्योंकि 30 मई 1826 को उदंत मार्तंड जो पत्रकार पेपर था, न्यूज़पेपर था, अखबार था, ये लॉन्च हुआ था। किसने किया था? पंडित जुगल किशोर शुक्ला के द्वारा। भारत में छपने वाला पहले अंग्रेजी भाषा का समाचार पत्र की बात की जाए तो बंगाल गजट था। भारतीय पत्रकारिता के जनक किन्हें माना जाता है? राजा राममोहन राय को। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है? 3 मई को। 2022 की थीम क्या है? डिजिटल घेराबंदी के तहत पत्रकारिता। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन है? यह भी आपका एसएससी का पेपर चल रहा है, सीजीएल, उसमें पूछा गया क्वेश्चन है।
अविक सरकार हैं। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2022 में भारत की रैंक कितनी रही? 150। टॉप पर कौन रहा? नॉर्वे। ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा first June current affairs with फटाफट एक्सप्रेस क्वेश्चन। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। पसंद आता है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो Study with Neelam channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Okay friends, thanks for watching and take care.